कृषि उत्पन्न बाजार समिति कलमना चुनाव को लेकर कांग्रेस समर्थित सहकार पैनल की लिस्ट लगभग फाइनल हो गई है। अठारह लोगों का चयन सुनील केदार ने कर लिया है। अंतिम क्षणों में केवल एक दो नाम इधर से उधर हो सकते हैं, लेकिन सूची जारी नहीं की जा रही है। अंतिम समय में इन उम्मीदवारों को जानकारी दी जाएगी ताकि दूसरे दल इसका पूर्वानुमान न लगा सके। वहीं दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी को कैंडिडेट ढूंढने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाना पड़ा है।
उल्लेखनीय है कि कृषि उत्पन्न बाजार समिति कलमना के चुनाव 28 सितंबर को होने वाले हैं। चुनाव में सहकार पैनल से लड़ने वाले इच्छुक उम्मीदवारों को केदार पर पूर्ण भरोसा है। ग्रामीण क्षेत्रों में सहकारी ग्राम पंचायत वर्ग को लेकर ही चर्चाएं ज्यादा हो रही है, लेकिन एक बात आम है कि केदार जो बोलेंगे वह अंतिम होगा। कांग्रेस से चुनाव लड़ने वालों की कमी नहीं है। बताया जाता है कि एक एक पद से 10-10 उम्मीदवार सामने आ रहे हैं, लेकिन सभी ने अपना भरोसा केदार पर जताया है और उनके निर्णय को अंतिम मानकर चलेंगे। वहीं दूसरी ओर बीजेपी को उम्मीदवार चुनने के लिए काफी मशक्कत करनी पड़ रही है। कई कांग्रेस नेताओं पर भी डोरे डाले जा रहे हैं। सूत्रों की माने तो कुछ कांग्रेसी नेता चुनाव लड़ने के चक्कर में भाजपा में शामिल हो सकते हैं। इसका पूर्वानुमान कांग्रेस पहले लगा चुकी है, इसलिए इसे महत्व नहीं दे रही। बीजेपी के कई विधायक अलग-अलग जगहों से उम्मीदवार खोजने का काम कर रहे हैं और फोन कर चुनाव लड़ने के लिए कह रहे हैं। यहाँ पर भी अंतिम क्षणों में ही कुछ स्पष्ट हो सकता है। हिंगना एपीएमसी में बंग पैनल को बहुमत मिला था। बंग पैनल ने बीजेपी के कुछ उम्मीदवारों के लिए सीट छोड़ दी थी और बाद में दोनों दलों ने मिल बैठकर चुनाव पूर्ण करा लिया था। कलमना में भी इसी प्रकार की बातों को पुनः दोहराने के भी कयास लगाए जा रहे हैं।